तो है गाइस, मैं हूं sksama और आज हम सॉल्व करेंगे Geeks for Geeks problem of the day 28 May 2021 का question snake and ladder problem. ये क्वेश्चन जो है आप आके सबसे पहले यहाँ से पढ़ के खुद से ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन में क्या दिया है ये वो जानते हैं। क्वेश्चन में दिया है कि given a five into six snakes and ladders board, ठीक है। तो यहाँ देखो एक दो तीन चार पाँच छः इंटू फाइव, एक दो तीन चार पाँच, एक बोर्ड है Snake and Ladder का, ठीक है। Find the minimum number of dice throws required to reach the destination और लास्ट, यानी कि थर्टीएथ सेल। तो ये जो सेल है थर्टीएथ वाला, हमें यहाँ पे पहुँचना है और कितना मिनिमम डाइस थ्रो लगेगा ये हमें बताना है, ठीक है। हमें क्या क्या दिया हुआ, हमें दिया हुआ एक integer n denoting the total number of snakes and ladder, ठीक है, जितने भी Snake लैडर सब दिए हुए हैं। एंड और एक एरे दिया हुआ है, ठीक है, जिसका साइज है टू एन, जहाँ पे आपका टू इंटू आई डिनोट करता है कि Snake या लैडर कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ देखिए ये Snake यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तो ट्वेंटी सेवन दिया हुआ रहेगा, ठीक है। और two into I plus one जो है ये डिनोट कर रहा है आपका कहाँ पे वो एंड कर रहा है, ठीक है, एंडिंग पॉइंट। तो ये ट्वेंटी एट होगा, फिर यहाँ वन होगा, ठीक है। फिर वैसे ही देखिए ये लैडर के क्या देगा, थ्री और ट्वेंटी टू देगा, ठीक है। तो ये चीज़ है। The board looks like the following, यहाँ पे आप देख सकते हैं बोर्ड का एग्जाम्पल। तो हमें वही बताना है कि हमें मिनिमम कितना मूव्स लगेगा फर्स्ट सेल से, ठीक है। हम फर्स्ट सेल से स्टार्ट करेंगे हम थर्टी एट जाने में, ठीक है। तो अगर आपको इस, इसका एग्जांपल देखना है, ठीक है, तो देख लीजिए क्या दिया हुआ है। हम इसमें देखिए तीन स्टेप पे पहुंच सकते हैं। क्या क्या स्टेप है? For first throw get a two, तो हम लोग को दो टू लाएंगे डाइस पे, तो यहाँ ट्वेंटी टू में पहुँच जाएंगे, ठीक है। फिर सेकंड थ्रो में गेट अ सिक्स, तो सिक्स लाने पे हम कहाँ पहुँच जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, ट्वेंटी एट पे पहुँच जाएंगे, ठीक है। उसके बाद गेट अ टू, तो एक दो, हम लोग थर्टी पे पहुँच गए। तो हम लोग टोटल थ्री मूव में ये पूरा का पूरा बोर्ड को कंप्लीट कर लिए, ठीक है। तो ऐसे हो सकता है। तो वही हमें बताना है मिनिमम मूव्स कितना लग रहा है, ठीक है। उसका मूव्स का डेफिनेशन नहीं देना, सिर्फ नंबर मिनिमम मूव्स बताना है, ठीक है। तो ये तो हो गया क्वेश्चन भैया। तो अब आइए कुछ कुछ जो आपको डाउट आएगा सबसे पहले मैं आपको वो क्लियर कर दूँ, ठीक है। एक डाउट आपको ये आ सकता है कि भैया डाइस क्या आ रहा है, मतलब डाइस पे जो नंबर है वो क्या आ रहा है, वन आ रहा है, टू आ रहा है, थ्री आ रहा है, फोर आ रहा है, सिक्स आ रहा है, क्या आ रहा है, ठीक है। तो भैया ये हमारे पे, ठीक है, ये पूरा का पूरा कंट्रोल हम पे है कि हम डाइस में क्या नंबर लाना चाह रहे हैं, ठीक है। हमें सिर्फ ये बताना है कि मिनिमम स्टेप कितना लगेगा, जो हमारा ये जो बोर्ड है, ठीक है, Snake and Ladder का बोर्ड, ये वन से थर्टी तक पहुंचने में आप कितना भी नंबर ला सकते हैं, ये आप पे है, ठीक है। हमें बस यही बताना है कि वन से थर्टी तक पहुंचने में मिनिमम कितना हमें मूव्स लगेगा, ठीक है। तो एक ये केस है। दूसरा दूसरा डाउट जो आपको ये आएगा कि देखो भैया ये तो हो गया हमारा बोर्ड, ठीक है, इसमें दो चीज़ होंगे, या तो एक लैडर होगा, ठीक है, एक आपका लैडर होगा और एक आपका होगा यहाँ पे जैसे कि Snake होगा, ठीक है, कुछ ऐसा Snake होगा।
तो बहुत लोग सोचेंगे कि भैया Snake से कटवाने में तो गधागिरी है, Snake से हम क्यों कटवाए, हम सिर्फ लैडर पे चढ़ेंगे, ठीक है, जहाँ जहाँ हमें लैडर मिलेगा वहाँ चढ़ेंगे, Snake से कटवा के तो हम पीछे ही आ जाएंगे, ठीक है। तो बहुत लोग ये सोचेंगे, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। कभी कभी कुछ ऐसा केस भी एग्जिस्ट कर सकता है जिसमें आपका Snake से कटवाना आपको बेनिफिशियल पड़े। कौन सा केस, आ, तो कौन सा केस, आइए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया, ये मान लो वन है, ये मान लो थर्टी है, ठीक है। यहाँ पे एक हम, मैं लैडर बना दे रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे एक लैडर बना दे रहा हूँ, तो ये लैडर हो गया, ठीक है। एक, एक और यहाँ लैडर बना देते हैं, चलो यहाँ से यहाँ, ठीक है, ठीक है। एक यहाँ पे मैं Snake बना दे रहा हूँ, ठीक है, एक यहाँ पे मैं Snake बना दे रहा हूँ जो कि यहाँ जा रहा है, ठीक है। तो एक Snake ऐसे हो गया। आ, इसका मान लो ये स्टार्टिंग पॉइंट जो है, इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है लैडर का वो ए है, एंडिंग पॉइंट बी है, ठीक है। और ये Snake का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो बी प्लस वन हो गया, ठीक है। लैडर के पास एक बात है, ठीक है, और इसका एंडिंग पॉइंट मान लो यहाँ सी है। आ, ये लैडर का स्टार्टिंग आप मान लो सी प्लस वन है, ठीक है, और एंडिंग पॉइंट जो है ये थर्टी पे है, ठीक है। तो अगर आप ये कॉन्सेप्ट से चलोगे कि भैया हम सिर्फ लैडर पे चढ़ेंगे, आप Snake से नहीं कटेंगे, तो आपको क्या होगा कि आप पहले यहाँ गए, यहाँ पहुँच गए, ठीक है। यहाँ से आपको अगर आपको आप डायरेक्ट ऐसे जाएंगे कि बिना Snake से कटवाए ऐसे जाएंगे, ठीक है, तो आपको मान लो तीन स्टेप लगेगा, ठीक है, आपको डाइस का तीन स्टेप लगेगा, मतलब सिक्स प्लस सिक्स प्लस कुछ करके लगेगा, ठीक है, तीन स्टेप लगेगा। लेकिन अगर आप यहाँ देखें कि आप लैडर से ऊपर गए, ठीक है, लैडर से ऊपर के आपको कितना, यहाँ तक तो पहुँच गए, ठीक है, इसके बाद तीन स्टेप था, ठीक है, लैडर के ऊपर चढ़ने के बाद तीन स्टेप था, तो यहाँ तो पहुँच गए। चलिए अब आपको मान लीजिए ये किए कि यहाँ से आप यहाँ चल गए, ठीक है, आपको एक स्टेप लगा, ठीक है, एक स्टेप यहाँ। अब यहाँ आप गए तो आपको Snake काट लिया, तो आप पीछे आ जाएंगे, कहाँ आ जाएंगे, यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। तो एक स्टेप हो गया, एक स्टेप में आप यहाँ पहुँच गए। सेकेंड स्टेप में आप क्या करेंगे, फिर एक आगे बढ़ जाए, ठीक है, तो यहाँ बढ़ गए। अब यहाँ बढ़े तो आप क्या करेंगे, पूरा का पूरा लैडर चढ़ जाएंगे, ठीक है, पूरा पूरा लैडर चढ़ गए। तो यहाँ पे आपको टोटल दो स्टेप लगा, ठीक है, आपको टोटल दो स्टेप लगा, ये पहला स्टेप यहाँ, दूसरा स्टेप यहाँ, ठीक है। अगर आप ऐसे जाते हैं, अब इस पर जाते हैं तो ऐसे कर करके, तो इसमें मान लो आपको तीन या चार स्टेप लग जाता है, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पे देखो कितना स्टेप लगा, अब पहला स्टेप, ये दूसरा, ये तीसरा, ठीक है। तो ऐसे तीन स्टेप में आप जीत गए। ऐसे आपको यहाँ पे पहुँचने में ही तीन चार स्टेप लग जाता है, उसका एक स्टेप लगता है, ठीक है। तो बहुत केसेस ऐसे हो सकते हैं, ठीक है, मतलब बहुत केसेस ऐसे हो सकते हैं कि Snake से कटवाना बेनिफिशियल है, ठीक है। तो आपको वो भी ट्राई करना होगा कि Snake से कटवाना बेनिफिशियल है कि नहीं, ठीक है। आपको वो भी चेक करना होगा वो सारे कंडीशन में कि Snake से कटवाए उसके बाद कितना स्टेप लग रहा है, ठीक है। तो सारे के सारे कंडीशन आपको चेक करने पड़ेंगे और फिर निकालना पड़ेगा कि मिनिमम स्टेप किस में लगा, ठीक है, मिनिमम स्टेप किस में लगा। तो भैया ये क्वेश्चन को हम सॉल्व कैसे करेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे ग्राफ के मदद से, ठीक है, ग्राफ टाइप का इसमें इम्प्लीमेंटेशन करेंगे और इसमें हम यूज़ करेंगे बी एफ एस, ठीक है। आप डी एफ एस भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये एक्सप्लेनेशन में हम बी एफ एस का यूज़ करेंगे, ठीक है।
और बहुत लोगों के लिए हिंट भी हो सकता है और जिन्हें ग्राफ नहीं पता है, ठीक है, वो टेंशन मत लीजिए, ठीक है, आप ग्राफ जाके बाद में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अभी आपको हो सकता है कम्प्लीटली पूरा चीज़ समझ में ना आए, लेकिन आप ये समझने की कोशिश करना कि भैया काम क्या हो रहा है, काम कैसे हो रहा है, ठीक है। ग्राफ के बारे में अगर इसमें इंक्लूड करूँगा और बीएफएस के बारे में इंक्लूड करूँगा तो वो भैया और एक दो घंटे का और वीडियो बन जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में नहीं रहेगा, किसी और दिन वो किया जाएगा। आज आप सिर्फ इतना देखिएगा कि भैया काम कैसे हो रहा है, ठीक है। अगर आपको नहीं पता तो आप इतना देखना कि काम कैसे हो रहा है। ग्राफ के बारे में मैं आपको सिर्फ एक ब्रीफ में ये बता देता हूँ, थोड़ा सा छोटा सा डिस्क्रिप्शन। ग्राफ आप तो एरे कैसा होता है, एरे होता है कि एक कंटिन्यूअस डेटा होता है, ठीक है, ये ऐसे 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 ऐसा, ठीक है, ये ऐसा रहेगा। ग्राफ क्या होता है कि वो स्कैटर्ड डेटा रहता है, ठीक है, मतलब एक डेटा यहाँ है, एक वैल्यू यहाँ है, एक वैल्यू यहाँ है, एक वैल्यू यहाँ है, एक वैल्यू यहाँ है, ठीक है। और ये दिखाता है जैसे कि ये बहुत सारे मान लो हो गया वैल्यू, ठीक है, और ये आपस में हो सकता है कनेक्टेड हो, ये इससे कनेक्टेड हो गया, इससे कनेक्टेड हो गया, ठीक है, फिर ये इससे कनेक्टेड हो गया, ये जो है इससे कनेक्टेड हो गया, ये इससे कनेक्टेड हो गया, ठीक है, ये दोनों हो सकते हैं नहीं कनेक्टेड हो, डायरेक्टली नहीं कनेक्टेड हो, ठीक है, ये दोनों डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं हो। तो ग्राफ कुछ इस टाइप का डेटा को रिप्रेजेंट करने के लिए काम आता है। ये किस टाइप का डेटा हो गया अगर आपको जानना है तो जैसे कि मान लो कोई सिटी का नेटवर्क हो गया, मैप हो गया, ठीक है, मैप मतलब जो ज्योग्राफी वाला मैप होता है वो बोल रहा हूँ। तो मान लो ये सिटी वन हो गया, ये सिटी टू हो गया, ठीक है, ये सिटी थ्री हो गया है, ये सिटी फोर हो गया, ठीक है। तो ये देखो ये ये जो एजेस है, ठीक है, ये डिनोट कर सकता है कि भैया इसका डिस्टेंस कितना है, सिटी वन से सिटी टू का डिस्टेंस कितना, तो एक्स हो गया, ये वाई हो गया, ठीक है। अगर हमें बोला जाए कि सिटी वन से सिटी टू थ्री तक का मिनिमम डिस्टेंस निकालना हो तो हमें कंपेयर करना पड़ेगा, ये मान लो कुछ जेड हो गया, ठीक है, तो हमें कंपेयर करना पड़ेगा कि एक्स प्लस वाई छोटा है, ठीक है, ये सिटी वन से सिटी टू गया, सिटी टू से सिटी थ्री गया, ये इनडायरेक्टली गया या फिर डायरेक्टली जाने में कम पड़ रहा है, तो ये जेड हो गया, तो ये दो का मिनिमम, ठीक है। तो ये हो गया। कोई दो सिटी का जैसे हम मिनिमम डिस्टेंस निकाल रहे हैं या शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकाल रहे हैं, ठीक है। तो ग्राफ आपका ऐसे ऐसे जगह काम आता है जहाँ पे आप अगर आप देखें तो कुछ कनेक्शन टाइप का हो फॉर्म हो रहा हो, ठीक है, बहुत सारे एलिमेंट्स के बीच कुछ कनेक्शन फॉर्म कर रहा हो, ठीक है, या फिर ऐसी सिटी हो उसका डिस्टेंस हो, तो ग्राफ इसी टाइप का चीज़ों को रिप्रेजेंट करने में काम आता है। तो भैया ये क्वेश्चन में आपका ग्राफ कैसे काम आएगा, देखो हम मान लो कोई जो हमारा ये हो गया बोर्ड है, ठीक है, इसमें मान लो हम कोई सेल एक्स पे है, ठीक है, तो इस एक्स से, ठीक है, इस एक्स से हम कहाँ कहाँ जा सकते हैं, हम डाइस की मदद से, ठीक है, डाइस की मदद से, डाइस पे आएगा या तो वन आएगा या तो मैक्सिमम सिक्स आएगा, ठीक है। तो अगर हम एक्स पे हैं तो डाइस की मदद से हम कहाँ कहाँ जा सकते हैं, एक्स से एक्स प्लस वन जा सकते हैं, ठीक है, एक्स प्लस टू जा सकते हैं, एक्स प्लस थ्री जा सकते हैं, वैसे ही x plus four, x plus five, x plus six, ठीक है। तो x one, x two, x plus one, x plus two, x plus three, x plus four, x plus five, x plus six, ठीक है। तो ये सारे हम जगह जा सकते हैं एक्स से, ठीक है। तो हम यही करेंगे, हम चेक करेंगे कि एक्स से पहले हम जाएंगे एक्स प्लस वन में, फिर जाएंगे एक्स प्लस टू में, फिर जाएंगे एक्स प्लस थ्री में, फिर जाएंगे एक्स प्लस फोर में, फिर एक्स प्लस फाइव में, ठीक है, फिर एक्स प्लस सिक्स में। मान लो हम एक्स प्लस टू गए, ठीक है, मान लो हम एक्स प्लस टू सेल पे गए, ठीक है, तो एक्स प्लस टू सेल से अब हम कहाँ कहाँ जा सकते हैं, फिर जा सकते हैं एक्स प्लस टू प्लस वन, ठीक है। वैसे ही x plus two plus two, ठीक है, x plus two plus three, फिर x plus two plus four, ऐसे करके हम सिक्स तक जा सकते हैं, ठीक है। तो हम यही करके देखेंगे, ठीक है, जो जो हम सेल पे हैं, ठीक है, जो हम सेल पे हैं उससे हम ये सारे पे जा सकते हैं, तो हम सब पे जाके देखेंगे, फिर जब इस पे जाएंगे तो इससे आगे एक से छः तक सारे चेक करेंगे, ठीक है, तो वही करेंगे। और जो भी मतलब देखो हम इसमें होगा क्या कि इसमें होगा कि बहुत सारा चीज़ ट्राई होगा, ठीक है, बहुत सारी चीज़ ट्राई होगा। आप कोई सेल ए पे थे, ए से बी पे गए, बी से सी पे गए, सी से डी पे गए, ठीक है, और डी से मान लो थर्टी पे चल गए, तो ऐसा बहुत सारा रूट बनेगा। आपके पास ए से मान लो आप बी गए, बी से आप फिर ई जा सकते थे, ठीक है, ई से आप फिर एफ जा सकते थे, ठीक है, एफ से आप फिर डी जा सकते थे, ठीक है, तो बहुत सारा रूट बनेगा, ठीक है। तो वही करेंगे, हम रूट सब चेक करते जाएंगे, और जिसमें भी हम थर्टी पे जल्दी पहुंच गए, थर्टी क्या है ये, ये हमारा देखो यहाँ पे जो फाइनल सेल था, ठीक है, जिसमें भी हम थर्टी पे जल्दी पहुंच गए वही हमारा जो ऑप्टिमल रूट होगा, ठीक है, और कितना मूव लगा वो हम प्रिंट कर देंगे, ठीक है। तो ग्राफ टाइप का आपको यहाँ पे दिख रहा है ना कि यहाँ पे बहुत सारे बन सकता है, तो मतलब ऐसे हो गया ए, ए से फिर एक आपका ये वर्टेक्स हो गया, ठीक है, ये छः वर्टेक्स और से कनेक्टेड होगा, ठीक है, ये छः वर्टेक्स और से कनेक्टेड होगा, A plus one, A plus two, A plus three, A plus four, A plus five, ठीक है। फिर हर वर्टेक्स फिर अपने में भी छः से और कनेक्टेड होगा, ठीक है, अपने में भी छः से और कनेक्टेड होगा, तो ये कुछ इस टाइप का ग्राफ बनेगा, ठीक है, दिख रहा होगा आपको। और हम क्या करेंगे, हम बी एफ एस लगाएंगे, ठीक है, बी एफ एस, और इसमें हम खोजेंगे shortest path to the cell thirty, ठीक है, shortest path to cell thirty. तो आपका जो प्रॉब्लम है वो बन जाएगा कि सिटी सेल वन से, ठीक है, सेल वन से थर्टी तक जाने का जो शॉर्टेस्ट पाथ है वो बन जाएगा, ठीक है। इसको पूरा का पूरा बोर्ड को हम ग्राफ के रूप में रिप्रेजेंट कर देंगे, ठीक है, पूरा का पूरा बोर्ड को ग्राफ के रूप में रिप्रेजेंट कर देंगे। और Snake और लैडर को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है, Snake और लैडर को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो मान लो ये हो गया हमारा जो सेल है, ठीक है, ये एक्स है, ठीक है, और यहाँ पे लैडर है मान लो एक्स प्लस थ्री पे, ठीक है, एक्स प्लस थ्री पे। तो हम क्या कर रहे थे, हम कर रहे थे कि ये हमारा ये जो वर्टेक्स था, ठीक है, इससे हम क्या कर रहे थे, x plus one, x plus two, x plus three. तो जब वन आएगा, ठीक है, जब डाइस पे वन आएगा तो हम कहाँ जाएंगे, एक्स प्लस वन पे जाएंगे, जब डाइस पे टू आएगा तो हम कहाँ जाएंगे, एक्स प्लस टू पे जाएंगे, ठीक है। और जब डाइस पे थ्री आएगा, ठीक है, ठीक है, जब डाइस पे हमारा थ्री आएगा तो हम एक्स प्लस थ्री पे नहीं जाएंगे, हम जाएंगे इसका जो एंडिंग पॉइंट है, यानी कि मान लो ये वाई, हम डायरेक्ट वाई पे चल जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे करके हमें पूरा ग्राफ को बनाना है, ठीक है, पूरा का पूरा बोर्ड को, ठीक है, पूरा का पूरा का बोर्ड को हमें ग्राफ के रूप में रिप्रेजेंट करना है और हमें शॉर्टेस्ट पाथ फाइंड करना है कहाँ से, वन से थर्टी तक, ठीक है। क्वेश्चन आपको सिंपल बनते हुए दिख रहा होगा। तो भैया हमारा बोर्ड जो था, ठीक है, हमारा बोर्ड जो था वो तो ग्राफ में कन्वर्ट हो गया, ठीक है, हमारा बोर्ड ग्राफ में कन्वर्ट हो गया।
तो अब हम क्या करें, इसको हम इम्प्लीमेंट कैसे करें, ठीक है। तो देखो हो गया है कि हम, हमारा जो ग्राफ है, ठीक है, हमारा जो ग्राफ है इस पर हम क्या करेंगे, हम लगाएंगे बी एफ एस, ठीक है, और हम खोजेंगे shortest path from cell one to cell thirty, ठीक है। तो ये काम कैसे करेगा, ठीक है। तो देखो इसके लिए हम क्या बनाएंगे, एक हम क्यू बना देंगे, ठीक है। क्यू, क्यू आपका एस टी एल लाइब्रेरी में ऑलरेडी इंक्लूडेड रहता है, ठीक है, सी प्लस प्लस में। इसमें क्या होता है, क्यू का अगर आपको नहीं पता है तो जै-, जैसे ही आप इसमें कुछ एलिमेंट को पुश करें, ठीक है, तो वो जाके लास्ट में लग जाएगा, ठीक है, वो जाके लास्ट में लग जाएगा। और इसका जब आपको बाहर निकालना हो, ठीक है, जब कोई एलिमेंट को डिलीट करना होगा तो वो आगे से निकाल सकते हैं, ठीक है, मतलब first in first in first out, FIFO, ठीक है। जैसे यहाँ, यहाँ एलिमेंट हो गया ए बी सी डी, ठीक है। तो आप जब कुछ नया एलिमेंट को एंटर किए, मान लो ई को किए, तो वहाँ ये जाके लास्ट में लग गया, ठीक है। और जब आपको ये क्यू को निकालना हो बाहर तो ये सबसे पहले ए निकलेगा, ठीक है, उसके बाद बी निकलेगा, उसके बाद सी निकलेगा, ठीक है। तो ये आपका पॉप पुश सब फंक्शन जो है इसका प्री डिफाइंड रहता है, ठीक है, एस लाइब्रेरी में, तो वही चीज़ हम अभी यूज़ करेंगे। तो हम क्या करेंगे कि हम हमारा जो ग्राफ हो गया, ठीक है, उस पर हम बी एफ एस लाएँ। बी एफ एस कैसे काम करता है अगर आपको नहीं पता, देखो सबसे पहले ये जो सेल है, ठीक है, वन जो है ये क्यू में आके लग जाएगा, ठीक है, तो ये सबसे आगे आके लग गया। अब इस सेल से हम जहाँ जहाँ जा सकते हैं, मान लो यहाँ कि कहाँ कहाँ जा सकते हैं, हम छः जगह जा सकते हैं, ठीक है, one plus one, one plus two, one plus three, one plus four, one plus five, one plus six, ठीक है। तो छः का छः को ये क्यू में एंटर कर देंगे, ठीक है, छः का छः क्यू में एंटर कर दें, तो यहाँ पे मान लो A B C D E F, ठीक है, छः का छः क्यू में एंटर हो गया। तो अब हमारा देखो, अब ये वन से जहाँ जहाँ जा सकते थे उसका काम हमने एंटर कर दिया है। अब हम वन को बाहर निकालने के, भैया वन तुम्हारा काम हो गया। अब वन से हम ए जा सकते हैं, ठीक है, तो हम सबसे पहले ए का देखेंगे, तो ए से मान लो हम जा सकते हैं और कहीं कहीं, ठीक है, तो A, A one, A two, A three, A four, A five, A six, ये क्यू में सब हम एंटर कर लिए, ठीक है, कि भैया हम यहाँ यहाँ जा सकते थे तो इन सब जगह को हमें देखना है, ठीक है, इन सारे वर्टिसेस को हमें देखना है, तो ये क्यू में एंटर हो गया, ठीक है। तो ए का काम हो गया, ए मतलब हमारे जहाँ जहाँ हम जा सकते थे वो काम हो चुका है, ठीक है, यहाँ बी था। तो अब हम देखेंगे बी को, ठीक है, तो बी से अब हम जहाँ जहाँ जा सकते हैं, ठीक है, तो बी से भी हम कहाँ कहाँ जा सकते हैं, वही छः जगह, तो B one, B two, B three, B B six तक जाएगा, ठीक है। तो ये बी वन से लेके बी सिक्स तक हम क्यू में एंटर कर लें, ठीक है, बी वन से लेके बी सिक्स में क्यू में एंटर हो जाएगा। तो बेसिकली काम क्या हो रहा है कि देखो ये हो गया ए, तो ये मान लो बी था, तो बी, बी से जहाँ जहाँ गया है, ठीक है। तो हम सबको क्यू में रखते जा रहे हैं, ठीक है, हम लोग क्यू में रखते जा रहे हैं, क्यों रखते जा रहे हैं कि उससे उस वर्टेक्स को, ठीक है, उस वर्टेक्स को हमें एक्सप्लोर करना, उससे कहाँ कहाँ जाना है वो देखना है, ठीक है। तो ऐसे कर करके हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे, और कभी ना कभी आपका, ठीक है, कभी ना कभी आपका, क्योंकि सब तो कनेक्टेड ही है, तो कभी ना कभी आपका ये जो क्यू था हमारा, ठीक है, ये जो क्यू था इसमें थर्टी तो इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है, थर्टी इंक्लूड हो जाएगा।
तो जैसे ही थर्टी इंक्लूड हुआ, इसका मतलब क्या हुआ कि हम थर्टी पे पहुंच गए, ठीक है, थर्टी पे पहुंच गए। और ये ऐसा नहीं है कि देखो, और ये जो पहला बार जो थर्टी इंक्लूड होगा तो यही हमारा मिनिमम स्टेप वाला थर्टी होगा। ऐसा क्यों है, तो देखो यहाँ पे क्या था, यहाँ पे ए था, ठीक है। तो ये सब जितने हैं, ठीक है, ये सब जितने हैं, ये आपका क्या है, ये आपका फर्स्ट टर्न के बाद है, ठीक है, या फर्स्ट स्टेप के बाद है। ये सब जितने हैं, ये आपका क्या है, ये आपका सेकंड टर्न के बाद है या सेकंड स्टेप के बाद है। इसके बाद जितना होगा वो थर्ड का होगा, ठीक है, उसके बाद फोर्थ का होगा, उसके बाद फिफ्थ का होगा। तो ये जो थर्टी इंक्लूड हुआ होगा ये तो कभी पहले ही ना इंक्लूड हुआ होगा। मान लो फिर क्यू में आपका ऐसा कुछ क्यू होगा, ठीक है, एक थर्टी आपका यहाँ पे इंक्लूड हुआ, फिर यहाँ पे मान लो बहुत सारे हैं, फिर एक थर्टी मान लो यहाँ पे इंक्लूड हुआ तो यहाँ पे बहुत सारे हैं, एक थर्टी यहाँ पे इंक्लूड हुआ, बहुत सारे, ठीक है। तो ये मान लो अगर फोर्थ स्टेप में या फिफ्थ स्टेप में मान लो, या फोर्थ स्टेप में ये मान लो हमें ये क्यू में एंटर हो चुका है, तो ये फोर्थ ही स्टेप में हमें मिल गया। ये जो बाद में एंटर हुआ है इसका मतलब क्या हुआ होगा कि ये बाद में कभी मिला होगा, मतलब फिफ्थ स्टेप या मान लो सिक्स स्टेप में मिला है, या मान लो हमें सेवन स्टेप में मिला है, ठीक है। तो जो पहला थर्टी जो इंक्लूड हुआ होगा वही हमारा आंसर वाला कहीं सही रूट वाला थर्टी होगा, ठीक है। तो ये कुछ इस टाइप से काम करेगा। तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं कि जो हमारा ग्राफ बना है, ठीक है, उस, उसका बहुत सारा पाथ होगा, ठीक है, वन से थर्टी तक बहुत सारे पाथ बन रहे हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे रूट हो रहे हैं, ठीक है। एक कोई भी आपका एक वर्टेक्स से एक सेल से आपका टोटल छः पाथ बन रहा है, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, छः पाथ बन रहा है। तो इसमें बहुत सारे पाथ हो सकते हैं, एक ऐसे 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 कहीं जा सकता है, ठीक है, एक ऐसे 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 कहीं जा सकता है, ठीक है, एक ऐसे ऐसे जा सकता है। तो वही कर रहे हैं हम, सारा का सारा जो पाथ सब है उसको हम चेक करते आ रहे हैं, एक एक करके आगे बढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। जहाँ भी हमें थर्टी पे हम पहले पहुँच रहे हैं, ठीक है, जहाँ भी हम थर्टी पे हम पहले पहुँच रहे हैं, हमें वही मतलब वो हमारा ऑप्टिमल पाथ हो गया, नंबर ऑफ टर्न कम लगा, ठीक है, तो वही हमारा आंसर हो जाएगा कितना हमें टर्न लगा है। तो यही कर रहे हैं हम, वन से थर्टी तक जा रहे हैं, बी एफ एस लगा रहे हैं, सर्च क्या कर रहे हैं थर्टी का, ठीक है। तो smallest path from one to thirty यही हो रहा है। और अगर आपको बी एफ एस के बारे में जानना है कि बी एफ एस काम कैसे करता है और डी एफ एस से अंतर कैसे होता है, तो इसका भी मैं आपको ब्रीफ में बता दे रहा हूँ। हो सकता है आपको ये समझ में नहीं आए कि अभी मैं बोल क्या रहा हूँ, तो इसके लिए आप जाके graph D F S B F S ये सब पढ़ ज़रूर लेना, ठीक है, खुद से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, चिल होके पढ़ना, आप समझ जाओगे। ब्रेथ फर्स्ट सर्च में हम ब्रेथ को एक्सप्लोर करते हैं, ठीक है, डेप्थ को नहीं। ब्रेथ फर्स्ट सर्च में क्या क्या होता है कि जहाँ मान लो हम ए पे है, ठीक है, तो ए से हम जितने जगह जा सकते हैं हम उनको जाके एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है। तो ए से मान लो यहाँ आ गए, ठीक है, तो अगर आप डी एफ एस यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, डी एफ एस यूज़ करते हैं तो क्या होता है कि आप ए से पहले मान लो यहाँ चल गए, उसके बाद फिर आप कहीं और चल जाते, तो यहाँ चल गए, ठीक है, उसके बाद फिर मान लो आप यहाँ चल गए। अब, अब ये वाला पाथ जाने के लिए कब, ये तब तक चलेगा जब तक हमारा पूरा पूरा पाथ खत्म ना हो जाए, ठीक है। अब ये मान लो ये पाथ पूरा खत्म हो गया, अब ये सेकंड पाथ जो था इस पर आएगा, जब पूरा का पूरा पाथ खत्म होगा तो वापस आएगा और फिर यहाँ से फिर से चालू करेगा, ठीक है। अब फिर ये सेकंड पाथ खत्म हो जाएगा तो ये थर्ड वाला चालू करेगा, ठीक है।
बीएफएस में क्या होता है कि बीएफएस में आप ऐसा नहीं होता। बीएफएस में आप क्या करिएगा कि पहले आप यहाँ जाइएगा, ठीक है, उसके बाद आप इसको आगे जाने से पहले आप इसको पॉज कर दीजिए, ठीक है, इसको पॉज कर दीजिएगा कि भैया तुम रुको, हम सेकंड को देखेंगे, सेकंड को जाएंगे, इसको एक्सप्लोर करेंगे और इससे जहाँ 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 जा सकते हैं उसको हम क्यू में डाल कर रख लेंगे कि हाँ। तो देखो पहले क्या होगा कि ये वाला का सारा का सारा क्यू में आ गया, तो ये क्यू में आ गया। फिर सेकंड पाथ जो था उसका जितना था वो क्यू में आ गया, ठीक है। फिर थर्ड पाथ का जितना था वो क्यू में आ जाएगा, ठीक है, तो ये हो गया। तो ऐसे काम करेगा। फिर आगे जाएगा तो फिर ये फर्स्ट पाथ का जहाँ जाता तो ये इसका कोई पार्ट होगा, तो ये इससे जहाँ जा सकते हैं वो क्यू में आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही ये काम करेगा, ठीक है। आपको हो सकता है कि एक डाउट ज़रूर आएगा, ठीक है, वो क्या होगा कि देखो ये मान लो है सेल नंबर टू, ये है सेल नंबर थ्री और ये है सेल नंबर सिक्स, ये है सेल नंबर थर्टी, ठीक है। तो आपको डाउट क्या आएगा कि आप देखो अब सेल टू से सेल सिक्स पहुंच सकते हो, आपको क्या लगेगा टू प्लस फोर, ठीक है, फोर डाइस प्लस सिक्स से पहुंच गया। और सेल थ्री से भी आप सेल सिक्स से पहुंच सकते हैं, जो हो गया थ्री प्लस थ्री, ठीक है, तो ये हो सकता है। और फिर सिक्स से जो थर्टी पहुंचने का लगा वो तो लगा ही, ठीक है ना। आपका मेन काम क्या रहेगा, आपका मेन काम रहेगा कि थर्टी तक हमें पहुंचना है, ठीक है। तो आप टू से थ्री जाओ, टू से सिक्स जाओ या थ्री से सिक्स जाओ, तो इसमें तो आपको एक ही स्टेप लग रहा है, ठीक है, इसमें आपको एक ही स्टेप लग रहा है। सिक्स से आपको यहाँ जाने का मान लो सिक्स स्टेप लगा, ठीक है, तो टू से जाओ या थ्री से जाओ, आपको स्टेप तो उतना ही लग रहा है ना, जो कि ये वन प्लस एक्स, ठीक है, वन प्लस एक्स लग रहा है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप टू से भी जा सकते हो, थ्री से भी जा सकते हो, ठीक है। और मतलब ये है कि ये अज्यूम्ड है कि टू पे पहुंचने में और थ्री पे पहुंचने में सेम स्टेप लगा, ठीक है, टू पे और थ्री पे पहुंचने में सेम स्टेप लगा, तो टोटल आपका स्टार्टिंग से ये मान लो हो गया वाई स्टेप, ये वाई स्टेप, मतलब टू तक पहुंचने में वाई स्टेप, थ्री तक पहुंचने में वाई स्टेप, ये हो गया हमारा वन, ठीक है। तो टोटल स्टेप कितना लगेगा, टोटल स्टेप आपका y plus one plus x लगेगा, ठीक है। तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। लेकिन होगा क्या कि जब हम बी एफ एस लगाएंगे तो सिक्स हमें दो बार इंक्लूड करना पड़ जाएगा, फिर जब आप फोर पे गए तो वहाँ से भी सिक्स पे हम जा सकते हैं, फाइव से भी हम सिक्स पे जा सकते हैं। तो सिक्स हमारा क्यू में जो है, ठीक है, सिक्स हमारा क्यू में बहुत बार आपका एंटर होते चल जाएगा, ठीक है, और काम आपका सेम ही रहेगा। सिक्स क्या रहेगा कि सिक्स से फिर हमें थर्टी जाना है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि बहुत टाइम का बर्बादी होगा। तो ये आपको हो सकता है कि डाउट आया होगा, ठीक है, और बहुत अच्छा डाउट है। इसके लिए आपको जाके बी एफ एस के बारे में थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। हम क्या करते हैं कि हम एक एरे बना लेते हैं, ठीक है, ये एरे रहेगा विजिटेड एरे, ठीक है। अगर कोई हम किसी पे हम पहुंचे हुए हैं, ठीक है, मान लो सिक्स पे हम पहुंचे हुए हैं, तो हम मार्क कर लेंगे कि cell number six is visited, ठीक है, इसे दोबारा हम अपने क्यू में एंटर ना करें, ये एक बार हम विजिट कर चुके हैं ऑलरेडी ही, ठीक है, कोई जो करंट सेल है उससे नहीं, लेकिन पहले कोई सेल होगा उससे हम विजिट कर चुके होंगे, ठीक है, तो दोबारा सिक्स को इंक्लूड करने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो बी एफ एस ऐसे काम करता है, इसमें हम एरे बना के चलते हैं। आप कोड देखिए आगे, आप कोड समझ जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपको ग्राफ के बारे में, डी एफ एस के बारे में, बी एफ एस के बारे में और भी सीखना है और कुछ क्वालिटी कंटेंट चाहते हैं तो ये कोर्स आप कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। टू फोर नाइन नाइन का SKSama GFG coupon use कीजिएगा, आपका फ्लैट टेन परसेंट ऑफ हो जाएगा। यहाँ देखिए आपको एक इंटर्नशिप का भी मौका मिलेगा, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ देखिए आपको कितना सारा चीज़ है जो आपको सिखा दिया जाएगा। यहाँ देखिए ग्राफ है, ठीक है, इसका ग्राफ में देखिए कितना सारा एल्गोरिदम है, सब कुछ है, ठीक है, सारे डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम सब कुछ मिलेंगे आपको, चाहे greedy backtracking, dynamic programming, tree, segment tree, ठीक है, क्यू, स्टैक वैक सब है, इसमें आप चेक कर सकते हैं। और भी बहुत सारे कोर्सेस है, यहाँ पे देखिए ये सी प्लस प्लस का एच डी एल लाइब्रेरी हो या अमेजॉन टेस्ट सीरीज़ हो या फिर एस डी टेस्ट सीरीज़ हो, आप सब चेक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए कंप्लीट इंटरव्यू प्रिपरेशन, इन दोनों में आपको डाउट असिस्टेंस भी मिलेगा, आप चेक कर सकते हैं। और ये सारे कोर्सेज आपके लाइव कोर्सेस आएंगे, ठीक है, इसमें आपको लाइव पढ़ा जाता है, ठीक है, तो ये भी चेक कर सकते हैं। sksama gfg आपका हर कोर्स में एप्लीकेबल है, फ्लैट टेन परसेंट आपका ऑफ हो जाएगा। तो अगर आपको कोड देखना तो आइए मैं कोड दिखा देता हूँ, ठीक है। अगर आप समझ गए लॉजिक तो एक बार खुद से ट्राई ज़रूर कीजिएगा, अगर नहीं तो आइए कोड मैं दिखा ही दे रहा हूँ, समझा दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ देखो सबसे पहले हमने क्या किया है, दो हमने एरे बनाए, ठीक है, एक मूव्स करके है, एक विजिटेड करके, ठीक है। विजिटेड क्या है, जो मैंने जस्ट बताया था कि हम मार्क कर दें कि भैया ये नोड हमने विजिट कर लिया है, इस पर दोबारा हमें काम नहीं करना है, ठीक है, ये ऑलरेडी हमारे क्यू में इंसर्टेड है, ठीक है। और ये मूव्स का क्या काम है, तो मूव्स का काम ये है कि देखो हमें क्या दिया हुआ है, हमें जो इनपुट में एरे दिया हुआ है, ठीक है, हमें जो इनपुट में एरे दिया हुआ है ये किस टाइप से, ये ऐसे है कि अगर मान लो कोई लैडर है तो वो एक्स से स्टार्टिंग हो रहा है, ठीक है, और वो कहाँ तक जा रहा है, मान लो वाई तक जा रहा है, तो वो ए आर आर आई में उसका स्टार्टिंग है, A R R I plus one में उसका एंडिंग है, ठीक है। तो इसमें एक्सेस करना मुश्किल हो सकता है, ठीक है। तो थोड़ा इसको आसान बनाने के लिए हम क्या किए कि हम एक एरे बना लिए, ठीक है, जिसका जो इंडेक्स है, ठीक है, जो इंडेक्स है वो हमारा रहेगा जो स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है, और जो वैल्यू सब रहेगा वो हमारा रहेगा एंडिंग पॉइंट, ठीक है। तो मान लो अगर कोई लैडर है, ठीक है, तो मान लो कोई इंडेक्स हो गया एक्स, ठीक है, और वो जा रहा होगा वाई तक, ठीक है, तो स्टार्टिंग पॉइंट एक्स से जा रहा है वाई तक, तो ये हमारा एरे का नाम मान लो एम, ठीक है, तो एम ऑफ एक्स, ठीक है, एम ऑफ एक्स, ये क्या हो गया हमारा एरे का नाम, एक्स क्या है हमारा स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है, इसको हम इंडेक्स की तरह यूज़ कर रहे हैं, और इसमें जो वैल्यू स्टोर रहेगा, ठीक है, इसमें जो वैल्यू स्टोर रहेगा ये हमारा वाई हो जाएगा कि एंडिंग पॉइंट, ठीक है। तो कभी भी हमें एक्सेस करना पड़ा कि जब हम एक्स सेल नंबर एक्स पे जाएंगे तो वहाँ से हम कौन सा सेल पे जाएंगे, तो हमें क्या करना होगा, सिर्फ अपना एक्स को ये एरे में डालेंगे, वो हमें अपना वैल्यू दे देगा, ठीक है। तो इसलिए ये हम बनाए कि थोड़ा ईजी हो जाए हमें एक्सेस करना लैडर और Snake सबको, ठीक है। हमने क्या किया कि मूव्स को, हमने मूव्स को माइनस वन से इनिशियलाइज कर दिया है, ठीक है, ये बाद में आगे इसको हम फिर ठीक करेंगे, और ये विजिटेड को सबको फॉल्स कर दिया, ठीक है। स्टार्टिंग में तो एक भी सेल विजिटेड नहीं रहेंगे, तो यहाँ पे खाली वो हो रहा है। अब देखो अब क्या कर रहे हैं कि अब moves of A R R I, ठीक है, ए आर आर आई क्या है आपका, ये है आपका, यहाँ देखो ये है आपका starting point is equal to A R R I plus one, ये है आपका एंडिंग पॉइंट, ठीक है। तो ये ए आर आर आई स्टार्टिंग है, ये एंडिंग पॉइंट है, ठीक है, जो मैंने जस्ट बताया। अब देखो यहाँ पे क्या किया है कि एक क्यू बना लिया है, ठीक है, एक क्यू बना लिया है, और क्यू किसका है, पेयर का है, तो ये यहाँ पे पेयर क्यों है, तो देखो यार क्यू का तो मैंने लॉजिक समझा दिया ऑलरेडी, ठीक है, क्यू का मैंने ऑलरेडी लॉजिक समझा दिया है। पेयर हम क्यों बना रहे हैं कि देखो मान लो कि सेल नंबर हम कोई पहुंचे एक्स पे, ठीक है, सेल नंबर एक्स पे पहुंचे, तो इस सेल पे हम कितने नंबर ऑफ थ्रो पे पहुंचे या कितने नंबर ऑफ मूव्स पे पहुंचे हैं, तो मान लो थ्री मूव्स के बाद पहुंचे, ठीक है। तो ये जो पेयर बनेगा, ठीक है, जो पेयर बनेगा, तो पेयर का जो पहला पार्ट है वो तो हो गया हमारा सेल, ठीक है, और दूसरा पार्ट है कि वो हम कौन से मूव पे वो सेल पे हम पहुंचे हैं, ठीक है। तो पेयर का ये काम आएगा। पहला पार्ट क्या है कि वो कौन सा सेल है और उस सेल में हम कितने नंबर ऑफ मूव से पहुंचे हैं, तो वो ऐसे पेयर का काम आएगा, ठीक है।
तो क्यू तो हमारा जो मैंने बताया था बी एफ एस में कैसे काम आता है, ठीक है, और ये पेयर, तो पेयर यहाँ पे हमने बना दिया है स्टार्टिंग के लिए, और क्यू में हमने सबसे पहले पुश कर दिया है वन और ज़ीरो। वन और ज़ीरो क्यों पुश किया है, क्योंकि देखो वन में हम इनिशियली रहेंगे ज़ीरो नंबर ऑफ मूव्स पे, ठीक है, या फिर ज़ीरो नंबर ऑफ स्टेप्स पे, तो इसीलिए हमने मार्क क्यू में हमने पुश कर दिया है वन को, क्योंकि वन से ही स्टार्ट हो रहा है ना। अब हम देखो यहाँ पे वन को विजिटेड मार्क करने की, भैया हमारा सेल जो वन है वो विजिटेड हो चुका है, ठीक है। और अब हम अपना बी एफ एस को यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे, ठीक है। ये कब तक अप्लाई होगा, जब तक हमारा क्यू एम्प्टी नहीं हो जाएगा, ठीक है। P is equal to Q dot front, ठीक है। मतलब कि क्या हुआ, जो हमारा ये जो P बनाए थे इसका हम Q का जो पहला था, ठीक है, Q में जो देखो हमारा कोई Q कुछ इस टाइप का रहेगा ना, जिसमें पहला सेल दूसरा सेल जो मैंने बताया था A one A two A three, तो मान लो ए वन है, तो वही चीज़ हम कर रहे हैं कि P में हम अपना ए वन को इनिशलाइज कर लिए, ठीक है। अब देखो सेल कौन सा सेल है, ये जो अभी P में इनिशलाइज हुआ है तो वो हो जाएगा P डॉट फर्स्ट, और टर्न कौन सा टर्न में हम पहुंचे थे उस सेल पे, तो वहाँ P डॉट सेकंड पे हो जाएगा, ठीक है। अगर ये लास्ट सेल है, ठीक है, अगर ये लास्ट सेल है तो हमारा वो सेल रीच हो चुका है, समझे। मतलब जैसे मैंने बताया था ना कि कहीं भी अगर थर्टी आ गया क्यू में, ठीक है, अगर थर्टी आ गया है तो वही हो रहा है। अगर हमने हम थर्टी पे पहुंच गए, ठीक है, हम थर्टी पहुंच गए मतलब हम आ, हमारा जो फाइनल सेल था वहाँ पे पहुंच चुके हैं, तो आगे हमें करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए हम ब्रेक कर दे रहे हैं, ठीक है। अगर नहीं, ठीक है, अगर नहीं तो क्यू से पॉप कर दे रहे हैं। क्यों कर रहे हैं, क्योंकि वो उसका काम हो चुका है, अब उससे जहाँ जहाँ जाना होगा, ठीक है, हमने वो सेल, ठीक है, जो मान लो ए वन पे हम काम कर रहे थे, ठीक है, तो ए वन का काम हो गया, सो हमने क्यू से निकाल के बाहर फेंक दिया। ए वन से हम जहाँ जहाँ जा सकते हैं, ठीक है, A one plus one, A one plus two, A one plus three, A one plus four, वो सारे को हम अपने अब यहाँ पे हम उसको क्यू में इंसर्ट करेंगे, ठीक है। तब देखो हम एक सेल से कोई एक पर्टिकुलर सेल से हम कोई छः अलग सेल पे जा सकते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमारे डाइस में छः नंबर आ सकता है, ठीक है। तो इसीलिए हम चलाए हैं कि हम पर्टिकुलर सेल, ठीक है, जो पर्टिकुलर सेल हम जो अभी करंट सेल पी पे हैं, ठीक है, जो हम करंट सेल पी पे हैं उससे हम जो छः सेल बाकी पे जा सकते हैं वो क्या क्या है, सेल प्लस वन से सेल प्लस सिक्स तक, ठीक है। तो यही है सेल, तो उन्हीं सब पे आइटरेट करेंगे, ठीक है। तो पहले हम एक टेम्प्रेरी वेरिएबल बना लिए पी पी, ठीक है। तो सबसे पहले क्या ये सेल जो जिस पे अभी हम हैं, ठीक है, क्या ये सेल आई, क्या ये पहले से ही विजिटेड था, अगर विजिटेड था तो कुछ नहीं करना है, ये खत्म हो जाएगा, वापस ये नेक्स्ट आइटरेशन में चल जाएगा। लेकिन अगर ये विजिटेड नहीं था, ठीक है, नॉट विजिटेड, तो क्या करना है, P P dot second is equal to turn plus one, समझ गए। अब देखो P P dot second is equal to turn plus one, तो यहाँ पे क्या हुआ है कि देखो मान लो हम कोई आ, सेल पे थे ए पे, ठीक है, तो वहाँ से हम गए ए प्लस फाइव पे, ठीक है, ए पे हम पहुँचे थे मान लो दो डाइस टर्न का मदद से, ठीक है, तो ए प्लस फाइव पहुँचने के लिए हमें एक डाइस टर्न और लगा, तो वही हो जाएगा टू प्लस वन जो कि है हमारा थ्री, ठीक है, जो कि है हमारा थ्री स्टेप्स, तो थ्री टर्न। तो यहाँ पे वही कर रहे हैं, उसको जो पी पी डॉट सेकंड को, यानी कि जो ये जो हम बनाए, ठीक है, इसका भी आपका ये सेकंड या टर्न स्टोर करने के लिए और ये सेल स्टोर करने के लिए, ठीक है। तो P P dot second is equal to turn plus one, visited of I is equal to true, हमने इसको मार्क कर दिया कि हाँ भैया हमने इसको विजिट कर लिया है, ये सेल आई को।
और अगर Snake या लैडर है इस पर, ठीक है, अगर Snake या लैडर है इस जगह पे तो वही चेक करें, moves of I is not equal to minus one, या माइनस वन इनिशियलाइज किए थे और जहाँ जहाँ Snake लैडर थे उसको हम चेंज कर दिए, ठीक है। तो अगर not equal to minus one तो पी पी डॉट फर्स्ट, ठीक है, जो यानी कि जो सेल पे है वो हम कौन से सेल पे पहुंच जाएंगे, हम मूव्स ऑफ आई सेल पे पहुंच जाएंगे, यानी Snake या लैडर का एंडिंग पॉइंट पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। अगर Snake या लैडर नहीं था तो भैया हम आई एच सेल पे ही पहुंचेंगे, क्योंकि यही ना आई जो है हमारा cell plus one, cell plus two, cell plus three ऐसे काम करेगा। तो वही है P P dot first is equal to I. तो अगर ये, ये किसके लिए, अगर यहाँ पे Snake या लैडर हो, ठीक है, और ये है कि बिना कोई Snake लैडर का, तो वही चीज़ है। और लास्ट में हम क्यू में इसको पुश कर दे रहे हैं ताकि इस पर भी हम बी एफ एस आगे लगा सकें, ठीक है। तो पी पी पुश हो गया, पी पी में क्या क्या रहेगा, पहले तो रहेगा कौन सा सेल है, तो आई एच सेल या फिर ये वाला सेल, ठीक है। और सेकंड पार्ट में रहेगा आपका ये जो सेकंड पार्ट है पेयर का, वो होगा आपका कि कौन सा टर्न में वहाँ पे हम पहुँचे हैं, ठीक है। तो ऐसे ही काम करते जाएगा ये, तब तक काम करेगा जब तक हमारा सारा का सारा सेल खत, खत्म ना हो जाए, ठीक है, क्यू हमारा एम्प्टी ना हो जाए। और अब देखो जहाँ पे जब हमें cell is equal to thirty हो जाए, ठीक है, जब सेल इक्वल टू थर्टी मतलब हम सेल पहुँच गए, तो हम क्या करेंगे, हम ब्रेक कर देंगे, ठीक है, मतलब हम अपना फाइनल सेल पे पहुँच चुके हैं। तो फाइनल सेल देखो सेल हो गया आपका पी डॉट फर्स्ट, और उस पर कौन सा टर्न में पहुंचे हैं वो हो गया आपका पी डॉट सेकेंड, ठीक है। तो इफ सेल, ठीक है, if cell is double equal to thirty तो ब्रेक कर दिया, और यहाँ पे आके हम पी डॉट सेकंड को रिटर्न कर दिए, यानी कि थर्टी एट सेल पे पहुंचने पे हमें कितना टर्न लगा वो हम रिटर्न कर दिए, ठीक है, यही करना था। अगर आपको इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में जानना है तो देखो यार, हम क्या करें कि हम पूरा पूरा ग्राफ में सिर्फ एक ही बार ट्रेवर्स करें, ठीक है। हमारा जो क्यू है, ठीक है, हमारा जो क्यू है उसमें एक जो नोड है, ठीक है, या फिर एक जो सेल है वो सिर्फ एक ही बार एंटर हो रहा है, और एंटर और एग्जिट का जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होता है वो आपका ओ ऑफ एन होता है, ठीक है। तो वो हो जाएगा ओ एन इंटू वन, तो आपका वन ही हो गया, ठीक है। तो इसीलिए आपका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गया ओ ऑफ एन। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी देखिए यहाँ पे हमने एक्स्ट्रा क्या क्या बनाया है, हमने क्यू बनाया है, ठीक है, और हमने यहाँ पे दो ये बनाए हैं। तो ये सब भी देखिए आपका वो लीनियर ही स्पेस ले रहा है, ठीक है। तो अगर थ्री एन भी माने तो वो आपका रिड्यूस होकर ओ ऑफ एन हो जाएगा, तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी आपका ओ ऑफ एन ही होगा, ठीक है। तो दोनों यहाँ पे ओ ऑफ एन है। तो आज की वीडियो तो इतना ही, तब तक धन्यवाद, ध्यान रखिए, सेफ रहें, मिलते हैं अगले वीडियो में। और अगर कोई कोर्स लेंगे तो sksama GFG coupon use करना ना भूलिएगा, फ्लैट टेन परसेंट आपका ऑफ हो जाएगा।
Enroll now for the best in industry Data Structures and Algorithms course, DSA self-paced, with highly organized content and access to premium video lectures recorded by Mr. Sandeep Jain himself, covering all the important DSA topics, along with more than 200 plus algorithmic problems of varying difficulty, which will keep your brain always drilling deeper into concepts. And don't worry if your code lets you down sometimes. A customized hint section is always there to help. Evaluate yourself with the periodic contests and become the DSA expert these companies want. Take charge now and make DSA your biggest strength with us.